जय हिंद साथियों, वंदे मातरम। आप सभी का स्वागत है आपके अपने एजुकेशन चैनल samadhanstudy पर। तो चलिए आप सभी के लिए एक महत्वपूर्ण सेशन हमने स्टार्ट किया है और ये लाइव सेशन आप सभी के लिए इतना इंपॉर्टेंट है जो कि आपकी आगामी एग्जामों को लेकर है। जैसे कि आपके आगामी एग्ज़ाम NEET आने वाली है, PNST, ANM, ये सारी एग्ज़ामें जो आने वाली है पर जो है प्रतिवर्ष एग्ज़ामें होती है और ये एग्ज़ामें आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो चलिए आइए इस सेशन का आगाज़ करते हैं इन बहुत ही शानदार से जो है क्वेश्चनों के साथ, अच्छी अच्छी चीज़ों के साथ। तो सभी को पहले तो वेरी गुड मॉर्निंग साथियों कि आप सभी लोग बिल्कुल लाइव जुड़ चुके हैं हमारे साथ मॉर्निंग थर्टी पर, ठीक है। मॉर्निंग जो है सेवन थर्टी आपके समक्ष बहुत ही शानदार सी क्लास है, वह फोर्टीन नंबर की क्लास और लगातार आपके लिए क्लासेस मिल रही है और ये बहुत ही अच्छी बात है गाइस। और आप जो है इन सभी को जो है ये जो आपको कैसे क्वेश्चन पूछे गए थे एग्जाम, उसी को बेस मानकर यह सेशन आप सभी के लिए। तो चलिए आइए मेरे साथ जुड़ जाइएगा। वेरी गुड मॉर्निंग। पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है, देखिएगा यहाँ मैंने कल तक करवाया था, यहाँ तक सेशन आपके लिए। देखिए कोरल का कंकाल बना होता है। कोरल का कंकाल की बात करें तो कोरल का कंकाल कैल्शियम कार्बोनेट का बना होता है। किसका बना होता है साथियों? Calcium carbonate. तो कौन से ऑप्शन में दिख रहा है आपको कैल्शियम कार्बोनेट? ऑप्शन नंबर साथियों जो दिख रहा है वो ऑप्शन नंबर दिख रहा है आपको जी है सी में। किसमें दिख रहा है? सी में दिख रहा है, तो नोट कर लीजिएगा, सी आंसर सही होगा। और ये किस संघ में आता है? तो संघ आपको ध्यान रखना है पोरीफेरा। किस संघ में आता है? तो पोरीफेरा में आता है, तो नोट कर लीजिएगा, बहुत ही अच्छा है। चलिए, और ध्यान रखना है कैल्शियम युक्ति जो है आपका कंटिकॉल में पाई जाती है, तो ये भी हमें ध्यान रखना है। चलिए ऑप्शन नंबर ए नोट कर लीजिएगा, बहुत ही अच्छा जो है क्वेश्चन एक हो चुका है। हाइड्रा में किस प्रकार के जो है अलैंगिक जनन होता है? हाइड्रा में किस प्रकार का अलैंगिक जनन होता है? बहुखंडन, कली का निर्माण, बीजाणुजन और आपका जो है द्विखंडन। देखिए हाइड्रा में बात करें, अलैंगिक जनन मध्य व आधारीय भाग में मुकुलन द्वारा होता है। तो साथियों आपका राइट आंसर बन जाएगा बी। क्या होगा? हाइड्रा में अलैंगिक जनन जो होता है वह मध्य और आधारीय भाग मुकुलन द्वारा होता है। और ये जो आपका आप लोगों ने बी जो लगाया है ना, ये बिल्कुल सही है, बिल्कुल काफ़ी साथियों ने बी आंसर लगाया है, ठीक है ना। तो ऑलरेडी मैं कमेंट्स पर कम ध्यान देकर फोकस कंटेंट पर ज़्यादा कर रहा हूँ, तो कोशिश करिए कि बातें ना करें, जो है आपकी सारी जो चीज़ें, सारी जो चीज़ें रुक चुकी है वो सभी सभी को हम लोग पूरा करेंगे। निम्न में से कौन सा कथन सही है? निम्न में से कौन सा कथन सही है? संघ पोरीफेरा कॉलर कोशिकाएं व दंश कोशिकाएं उपस्थित। संघ सिलेंट्रेटा आपका मिनड्रिना इस संघ से है। संघ टीनोफेरा सभी द्विअरीय समिति और संघ प्लेटेहेलमिन्थीज आपका वर्चुरिया इस संघ में है। देखिए बात करते हैं आप सभी के लिए। देखिए साथियों राइट आंसर क्या होगा आपका? ऑप्शन नंबर जो है बी होगा। संघ सिलेंट्रेटा मिनड्रिनॉल इस संघ से होता है। ओके, और पोरीफेरा में कॉलर कोशिकाएं पाई जाती हैं। संघ पोरीफेरा में जो होती है कॉलर कोशिकाएं भी पाई जाती हैं। तो ऑप्शन नंबर ए नोट कर लीजिएगा, सॉरी ए बोल रहा हूँ बच्चा, बी इसका करेक्ट आंसर है। क्या होगा? बी इसका राइट आंसर है और सभी लोगों ने कर पाया है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट देखिए क्या है। यदि हाइड्रा व प्लेनेरिया को तीन अनुप्रस्थ भागों में काटा जाए तो सभी तीन भाग मर जाएंगे, सभी तीन भागे, भाग जो होंगे पुनरुद्भव होगा, केवल अग्रभाग में क्या होगा पुनरुद्भव होगा, या फिर केवल मध्य भाग में पुनरुद्भव होगा। क्या आंसर हो सकता है बताइए। तो देखिए यदि एक हाइड्रा के दो, तीन और कई भाग में काट दिया जाए तो वह प्रत्येक भाग पुनरुद्भव होगा। तो साथियों क्या आंसर हो सकता है? चलिए राइट आंसर तो मैंने बता दिया आप लोगों को कि साथियों क्या होगा, बी होगा। सभी तीन भागों में पुनरुद्भव होगा, ऑप्शन नंबर बी है और आप सभी के भी बी आंसर आ रहे हैं। चलिए देखिए नेक्स्ट की बात करें, ट्राइकोसिस्ट, ठीक है, ट्राइकोसिस्ट व दंश कोशिकाएं किस कार्य के लिए हैं? रक्षा, पोषण, श्वसन, उत्सर्जन। क्या होगा साथियों करेक्ट आंसर बताइए। तो ट्राइकोस्ट व दंश कोशिकाएं आपका टॉक्सिन्स छोड़ती है। तो साथियों रक्षा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर बन जाएगा। क्या यही आंसर आप सभी साथियों के आ रहे हैं क्या? ओके चलिए, जैसे कि मैं स्क्रीन पर देख पा रहा हूँ आप सभी लोग भी बहुत ही बढ़िया ऐसे ही आंसर कर पा रहे हैं। ओके, लगातार ऐसे ही आंसर आ रहे हैं मेरे पास, वेरी गुड, बहुत ही बढ़िया है। आगे चलते हैं, ठीक है, आगे चलते हैं, चीज़ों को नोट डाउन करना। देखिए क्या है, बोला गया है कि प्लेनेरिया व हाइड्रा के मध्य क्या समान जो है समानता होती है, क्या समानता होती है यह आप लोगों को अब बताना है। देखिए क्वेश्चन देखिए क्या बोला गया है, क्वेश्चन सिंपल है, आसान है, आप लोग बना पाएंगे। दोनों संघ सिलेंट्रेटा के हैं, दो दोनों द्विकोरिक है, दोनों में पुनरुद्भव की क्षमता होती है और ध्यान दीजिएगा दोनों में जल संवहन तंत्र होता है। क्या आंसर होगा जरा आप लोग जो है कमेंट्स बॉक्स में बताइएगा।
ओके, तो चलिए देखिए साथियों, बिल्कुल नोट करना, बहुत ही अच्छा आंसर आप सभी लोगों के भी आ रहे हैं, ठीक है ना। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, बहुत ही अच्छा आंसर है, प्यारे आंसर है। क्या होगा? सी आंसर बिल्कुल करेक्ट होने वाला है। क्या होगा साथियों, अगर आप लोग सी आंसर प्रेस कर पाते हैं तो ऑब्वियसली आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। ओके, कि दोनों में पुनरुद्भव की क्षमता होती है। क्या होगा? सी आंसर बिल्कुल करेक्ट होगा। क्या होगा साथियों? सी आंसर बिल्कुल करेक्ट है, ये नोट कर लीजिएगा। आगे चले, आगे देखिएगा, संघ जो है टीनोफेरा का विशेष लक्षण है। संघ टीनोफेरा का विशेष लक्षण है, ये आपको बताना है। जो है कॉम्ब प्लेट्स की उपस्थिति व जेली समान रूप, केवल कॉम्ब प्लेट की उपस्थिति, केवल स्पर्को की जो है आपकी उपस्थिति और केवल पीढ़ी एकांतरण। बताइए। तो देखिए साथियों, केवल जो है वर्ग आपका जो है टेंटाइकुलम के अंतर्गत आने वाले जंतुओं में स्पर्क्स उपस्थित होते हैं। तो साथियों ए आंसर सही होगा आपका। क्या होगा? टीनोफेरा की विशेष लक्षण है कि वो कॉम्ब प्लेट्स की या की उपस्थिति व जेली समान रूप में होते हैं, ये आपका सही आंसर है। और काफ़ी साथियों ने बहुत ही अच्छा आंसर लगा पाया है, जैसे कि मैं स्क्रीन पर देख पा रहा हूँ। आगे चलते हैं साथियों, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, जरा ध्यान दीजिएगा। संघ टीनोफेरा किसके साथ समानता दर्शाता है? जरा ध्यान दीजिएगा क्या क्वेश्चन है। संघ टीनोफेरा किसके साथ समानता दर्शाता है? अब देखिएगा ऑप्शन क्या है आप सभी के लिए। निडेरिया, एस्केहेलमिन्थिस, सिफो जो है सिफोलोपोडा और आपका होगा टर्बिलेरिया। क्या आंसर बन जाएगा? तो एक लंबे समय तक निडेरिया व टीनोफेरा को एक साथ संघ सिलेंट्रेटा में रखा गया है। तो साथियों ए आंसर सही होगा आपका। क्या होगा? ए आंसर सही होगा, ये नोट करके आपको रखना है। ओके, चलिए आगे बढ़े। बताइए सभी साथी, बताइए एक बार थम्स अप कर दीजिएगा। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है प्यूरोब्रोंकिया के लिए कौन सा कथन गलत है? प्यूरोब्रोंकिया के लिए कौन सा कथन गलत है? ये जो है द्विकोरकीय है, इनमें जो है ऊतक स्तर का संगठन पाया जाता है। इनमें आपका जो है इनमें कॉम प्लेट होती है और ये होती है आपके अलैंगिक गति व लैंगिक जनन को दर्शाते हैं। बताइए।
देखिए साथियों, नोट करना चीज़ों को, ठीक है। आपके राइट आंसर की बात करें तो option number D right answer होगा। क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी, ये अलैंगिक व लैंगिक जो है जनन को दर्शाते हैं। क्या आंसर होगा साथियों? डी आंसर हो जाएगा आपका। प्यूरोब्रोंकिया संघ जो है आपका टीनोफेरा से संबंधित होता है और टीनोफेरा द्विअरीय सममिति और आपका उच्च स्तर वाला होता है। ये हमें साथ साथ भी ध्यान रखना है। जो यहाँ पर गलत बोला था तो ये रॉन्ग होता है, ये नोट कर लीजिएगा। आगे देखिए, टीनो जो है प्लाना में जनन होता है, टीनो प्लाना में जनन होता है। कली का निर्माण द्वारा लैंगिक जनन, द्विखंडन और आपका बहुविखंडन। बताइए जरा क्या होगा। तो टीनोप्लाना जो संघ है यह टीनोफोरा से संबंधित होता है। किससे? टीनोफोरा से संबंधित होता है साथियों। और साथ में ध्यान रखना है आपका लैंगिक जनन इसका राइट आंसर बन जाएगा। क्या होगा? और ध्यान रखना है कि टीनोफेरा के सभी जंतुओं में जो जनन होता है वह लैंगिक प्रकार का जनन होता है। अच्छा क्वेश्चन है और आप लोगों से बनना चाहिए था और काफ़ी अच्छे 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 क्वेश्चन आपको मिलने वाले हैं। चलिए बिल्कुल साथियों, बिल्कुल जो बोल रहे हैं आपको सब कुछ हो जाएगा, बस थोड़ा पेशेंस रखिएगा। बिल्कुल रेगुलरली हम लोग चीज़ों को फॉलो करेंगे, अच्छे से करेंगे, ये आप लोग को ध्यान रखना है। ओके, चलिए आगे चलते हैं, ध्यान दीजिएगा। बोला गया है कि वर्गक का चयन दिए जो कि आपका लवणों व आपका अलवणीय दोनों जातियां दर्शाता है। इकाइनोडर्म्स, टीनोफेरा, आपका सिफेलोकार्टा और आपका निडेरिया होगा। तो निडेरिया के सदस्य स्वच्छ जल और साथ में ध्यान रखना है कि ये समुद्री जल दोनों प्रकार के वातावरण में पाए जाते हैं। तो क्या आप सभी का डी आंसर है क्या? चलिए डी आंसर सभी बंधु का है, इसका मतलब आपका राइट आंसर है। क्या है साथियों? राइट आंसर है और सभी बंधु ने ऐसा ही आंसर कर पाया होगा। चलिए आगे देखिए, आगे की बात करें तो नेक्स्ट क्या है? कुछ निश्चित जंतुओं के बारे में दिए गए निम्न कथनों में से कौन सा कथन सत्य है? गोलकृमि आपका कुटगुही होते हैं, मोलस्क आपका अगुहित होते हैं, कीट जो है आपका कुटगुही होते हैं और चपटे कृमि आपका गुहा युक्त होते हैं। बताइए क्या आंसर है साथियों। चलिए आप सभी के आंसर जानना बहुत ही ज़रूरी है। क्या आंसर कर पा रहे, कितना साथी बिल्कुल करेक्ट दे पा रहा है। तो जो गोल कृमि होते हैं वो कुटगुहित होते हैं, ये आंसर सही है। क्या होगा साथियों? वेरी गुड साथियों, काफ़ी बच्चा बिल्कुल मेहनत करिए, ऐसा नहीं होता है, बिल्कुल आपको मेहनत करते रहना है, मेहनत करिएगा और कंटिन्यू रखिए स्टडी को, और बिल्कुल आप लोग सब अच्छे से अच्छे एग्ज़ाम को क्वालिफाई कर पाएंगे। चलिए, कोशिश करने वाले की बिल्कुल हार नहीं होती है, जानते हैं आप लोग। कोशिकाएं जो कि आपका फेसियोला में क्या होती है, उत्सर्जन करती है, क्या कहलाती है? तो देखिए साथियों क्या है, कॉलर कोशिकाएं, दंश कोशिकाएं, वृक्क वृक्क कोशिकाएं और ज्वाला कोशिकाएं। क्या आंसर बनेगा? तो साथियों ज्वाला कोशिका इसका राइट आंसर है। ठीक है, क्या होगा? ज्वाला कोशिकाएं अगर आपने चूज़ किया है तो डेफिनेटली आपका राइट आंसर होगा और आपने बखूबी अच्छा आंसर चूज़ किया होगा। आगे चलते हैं, देखिए नेक्स्ट क्या है। नेक्स्ट की बात करें, बोला है कि प्लेटी हेलमिन्थिस के या प्लेटी हेलमिन्थिस में किस स्तर का संगठन पाया जाता है? प्लेटी हेलमिन्थिस में किस स्तर का संगठन पाया जाता है? कोशिकीय स्तर, आपका जो है ऊतक स्तर, अंग स्तर और आपका अंग तंत्र स्तर। बताइए अब क्या हो सकता है आंसर। तो देखिए अंग स्तर का गठन आपका प्लेटीहेलमिन्थिस में पाया जाता है। किसमें पाया जाता है? अंग तंत्र का जो स्तर होता है वह प्लेटीहेलमिन्थिस में पाया जाता है। तो साथियों सी आंसर सभी का सही आ रहा है क्या, बताइए। ठीक है, और इस संघ के जंतु द्वि जो है द्विपार्श्व सममिति वाले होते हैं, यह भी हमें ध्यान रखना है। अच्छा क्वेश्चन है, शानदार क्वेश्चन है, आप सभी से बन जाना चाहिए था। ओके, आगे चलते हैं। संघ जो है आपका प्लेटे हेलमिन्थिस में या हेल, हेलमिन्थिस से निम्न में से कौन सा संबंधित नहीं है? कौन सा संबंधित नहीं है? तो देखिए फेसियोला या फिर आपका टीनिया, वर्चुएरा और आपका प्लेनेरिया। क्या आंसर हो सकता है बताइए जरा। तो देखिए फेसियोला या फिर आप लोग जो है प्लेनेरिया, टीनोफेरा, फीताकृमि, ये सब जो होते हैं ये सब कौन से वर्ग से संबंधित हैं? ठीक है ना साथियों, तो ये ध्यान रखना है, ये सब जो आपके वर्चुएरिया संघ से संबंधित है। किससे? चलिए वर्चुएरिया से संबंधित नहीं है, हमसे नहीं है पूछा गया था, तो नहीं है, किससे नहीं है, वर्चुएरिया से संबंधित नहीं है। ओके चलिए थम्स अप करिएगा। समझ आया? समझ आया क्या? आगे बढ़े।
आगे चलते हैं, नेक्स्ट देखिए क्या है। नेक्स्ट की बात करते हैं, संघ, संघ देखिए कौन सा संघ प्लेटाहेल्मिन्थीस के बारे में निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? ये मुख्यतया बाह्य परजीवी होते हैं, ये मुख्यतया मुक्त जीवी होते हैं, ये जो है, अ, मुख्यतया सहजीवी होते हैं और ये मुख्यतया अंतः परजीवी होते हैं। तो जो संघ प्लेटेहेल्मिन्थीस के जो आपके सदस्य होते हैं यह अंतः परजीवी होते हैं। कैसे होते हैं साथियों? अंतः परजीवी होते हैं। तो क्या आप सभी ने भी डी लगाया है क्या? बताइए मुझे, क्या सारा साथी डी लगा पाया है क्या? तो बिल्कुल सही है, अच्छा क्वेश्चन है और आपने बिल्कुल राइट आंसर कर पाया होगा। एस्केहेल्मिन्थीस सामान्यतः होते हैं आपका एक लिंगाश्री, उभय लिंगी, मेटाजेनिक और आपका सिलोमेट्स, आपका गुह्य। बताइए जरा क्या आंसर हो सकता है। देखिए आपका ध्यान दीजिएगा कि एस्केरिस जो है एक लिंगी होते हैं। कैसे होते हैं साथियों? एक लिंगी होते हैं, हमें नोट करना है। और इनमें जो है लिंग अलग-अलग पाए जाते हैं। क्या होते हैं? लिंग इसमें अलग पाए जाते हैं, ये भी हमें ध्यान रखना है। ठीक है, तो जो राइट आंसर बनेगा ए आंसर बनेगा, ये नोट कर लीजिएगा। वह प्रथम संघ जिसमें एक पूर्ण आहार नाल पाया जाता है वह है प्लेटीहेल्मिन्थीस, एस्केरिस, एस्केहेल्मिन्थीस और आपका एनालिडा। तो साथियों जरा नोट करके मुझे बताना है क्या आंसर हो सकता है। तो आपका प्लेटीहेल्मिन्थीस के एक मुख्य जो है आहार नाल, एक मुख्य इसमें आहार नाल पाया जाता है, लेकिन ठीक है आ, साथ ही ध्यान रखना है कि इसमें आपका एस्केहेल्मिन्थीस भी इस संघ में होता है। तो सी आंसर सही होगा। क्या होगा आपका राइट आंसर? क्या बन जाएगा? सी बन जाएगा साथियों। क्या आपने लिख पाया है क्या, बताइए मुझे। ओके, वेरी गुड, बहुत बढ़िया, अच्छा जो क्वेश्चन। निम्न में से कौन सा एक मुख्य, निम्न में से कौन सा एक मनुष्य का अंतः परजीवी जो है जरायुक्ता दर्शाता है? तो देखिए एनसाइलो जो है स्टोमा डिओडिनेला, या फिर होगा आपका एंटीरोबियस स्पाइरोलम या फिर स्पाइलोरस। आंसर आप सभी को बताना है। आपका ट्राइकेना जो है स्पाइरेल्स, तो आपका सही आंसर क्या बन जाएगा? सी आंसर बन जाएगा साथियों। क्या बन जाएगा? सी आंसर बन जाएगा। नोट कर लीजिएगा, अच्छा क्वेश्चन है, बहुत ही बेहतरीन सा क्वेश्चन है।
वर्चूरिया ब्रेंकोफ्टी के बारे में कौन सा कथन सत्य है? कोई मध्यवर्ती जो है पोषद नहीं होता, नर कृमि मादा कृमि से लंबा होता है, ये मनुष्य की पित्त वाहिनिकों में या वाहिनिकियों से रहते हैं, में इसमें रहते हैं, या मनुष्य के खिलाफ या मनुष्य के जो है लिम्फ में रहते हैं। तो नोट करिएगा, वर्चुएरिया आपका ब्रेंकोप्टी के जो है संकरण से आपका फाइलिरियोसिस या जिसे हम लोग हाथी पाँव रोग कहते हैं वो हो जाता है। तो साथियों जो भी आपका आंसर जिन्होंने भी डी लगाए हैं, वेरी गुड बच्चा, बहुत ही अच्छे आंसर आप सभी के आ रहे हैं स्क्रीन पर, जैसे कि मैं देख पा रहा हूँ। बहुत अच्छा, लगे रहिएगा, मेहनत करिएगा। चलिए आपके साथ हमारी भी तो मेहनत हो रही है, ये मत भूलिए आप लोग, तो इसलिए मेहनत करते जाइए। अब देखिएगा, ध्यान दीजिएगा अगला क्या है। वर्चुरिया ब्रेंकोप्टी एक सामान्य फिलेरियम कृमि है जो कि आपका संघ में आता है। तो प्लेटी हेलमिन्थिस, निमेटी हेलमिन्थिस, एनिलिडा, सिलेंट्रेटा क्या होगा? तो सभी साथी नोट करिएगा और ध्यान दीजिएगा। राइट आंसर जो बनेगा आपका ऑप्शन नंबर जो है बी बनने वाला है। क्या होगा आपका? निमेटी हेलमिन्थिस। क्या आंसर होगा साथियों? निमेटी हेलमिन्थिस इसका करेक्ट आंसर है साथियों। बी आपको लगाना है, बी अच्छा जो है तरीके से आपको सही आंसर कर देना था। आइए जरा आगे देखिए क्या बोला गया है। बोला गया है कि एक त्रिकोरकीय कुटगुही द्विपार्श्वीय सममिति मानव परजीवी है जो कि आपका अंड प्रजक होते हैं एवं इसका स्थानांतरण जो है आपका संक्रमित मृदा से होता है। और ये निम्न में से कौन से हैं? फेलेरियल कृमि, अंकुश कृमि, पेलेलोकृमि और आपका फीता कृमि। तो बताइए जरा क्या है। तो देखिएगा, आपको ध्यान रखना है कि आपका जो है एनसालोस्टोमा जो है त्रिस्तरीय और द्विपार्श्व सममिति और कुटगुह्य जंतु होते हैं। तो राइट आंसर जो बनेगा ऑप्शन नंबर जो है बी बनेगा। क्या आंसर है? ऑप्शन नंबर बी आंसर बनेगा साथियों। यही आंसर आप सभी ने लगाया है, मतलब डेफिनेटली आपका राइट आंसर है और काफ़ी हद तक यही आंसर आपका होने वाला है।
आगे देखिए, संघ जो है एनिलिडा के लिए असत्य कथन को आपको जो है अंकित करना है, मतलब चयन करना है। कौन सा कथन सर जी? असत्य कथन। अब देखिए असत्य कौन सा है। ये द्विपार्श्व समिति होती है क्या? जी हाँ। ये एक लिंगाश्री व द्विलिंगाश्री दोनों प्रकार के होते हैं क्या? जी हाँ। इनमें उत्सर्जी अंगों में ज्वाला कोशिका पाई जाती है, ये तो गलत है। और ये सामान्यतः अलैंगिक जनन नहीं दर्शाते, ये भी सही है। तो साथियों जो है सी यहाँ पर रॉन्ग है, बाकी सारे के सारे राइट हैं। आगे देखिए, संघ जो है एनिलिडा का या एनिलिडा नाम इसलिए दिया गया है क्योंकि अधिक अंग जो है शरीर के अधिक अंग शरीर के अग्रभाग में होने के कारण, एंटीना में उपस्थिति के कारण, न्यूरल तंत्र के अग्र स्थिति के कारण, या फिर आपका मेटा, मेटामिर्स की उपस्थिति के कारण। तो संघ एनिलिडा को ये नाम जो है इसलिए दिया जाता है क्योंकि इस, इस संघ में जंतुओं का शरीर पृथक और आपका क्या है खंडों में विभाजित हो जाता है। तो साथियों आपका राइट आंसर जो बनने वाला है तो वो बनेगा आपका डी, क्या मेटा जो है मेटामियर्स की उपस्थिति के कारण आपका डी आंसर सही होने वाला है। आगे चलते हैं, क्या है जरा देखिए। बोला गया है कि निम्न में से कौन सा समूह केवल उभयलिंगी जंतुओं में से बनता है? उभयलिंगी, तो देखिए के, आ, केचुआ फीताकृमि आपका घरेलू मक्खी मेंढक, केचुआ फीताकृमि समुद्री घोड़ा घरेलू मक्खी, केचुआ जोक स्पंज और आपका गोलकृमि। क्या राइट आंसर है बताइए जरा, सभी आंसर बताना है साथियों। केचुआ फीताकृमि जोक या स्पंज, तो साथियों डी आंसर सही बनेगा आप लोगों का। क्या है? डी आंसर सही बनेगा। वेरी गुड, ऐसे ही आप सभी लोगों को प्रयास करते रहना है। अब आते हैं जरा आगे, देखिए ध्यान से चीज़ों को पढ़ना है। संघ जो है एनेलिडा के जंतुओं में निम्न में से गमन में सहायक है, तो कौन जो है गमन में सहायक है बताइए। तो साथियों देखिएगा, आपका नेफ्रिडिया तथा नेफ्रिडियल छिद्र, लंबवत वृत्ताकार पीसीआई। बिल्कुल साथियों, क्या राइट आंसर बनेगा? राइट आंसर बनेगा लंबवत व वृत्ताकार पीसीआ। बी आंसर सही है साथियों। क्या है? बी आंसर सही है। नोट डाउन कर लेना, अच्छी चीज़ें हैं।
आगे चलते हैं, क्या है जरा देखिए। निम्न में से कौन सा संघ आपका एनेलिडा में आता है? हिरुडिनेरिया, नेरिस तथा आपका वर्चेरिया, केचुआ, एफ्रोडाइल व आपका फाइला, फेरिटिमा और आपका ट्यूबीफेक्स व नेरिस और आपका जो है प्लेसिया और आपका नेरिस व आपका टेंडेनियम। क्या आंसर बन जाएगा? तो साथियों देखिएगा, राइट आंसर बनेगा आप लोगों का, और जैसे कि आपके आंसर भी आ रहे हैं आपका फोरिटिमा, क्या होगा? फोरेटिमा, ट्यूबीफेक्स और आपका नेरिस इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। क्या होगा? सी आंसर सही होगा साथियों। क्या है? सी आंसर सही होगा, ये आप लोग को ध्यान देना है। सभी का राइट है। ओके, नेक्स्ट की बात करते हैं। सबसे पहला खंडी भवन में या फंडी भवन के पाया जाने वाला संघ है प्लेटेहेलमिन्थिस, सिलेंट्रेटा, आर्थ्रोपोडा और आपका एनिलिडा। बताइए क्या है? तो देखिएगा साथियों, एनिलिडा अगर आपका आंसर है तो बिल्कुल सही है। क्या होगा? एनिलिडा। इस स्थिति में आंतरिक व बाह्य संरचनाओं दोनों में या दोनों से ही संबंधित जो है, ठीक है, क्या होता है आपका एनिलिडा होता है। ये ध्यान रखना, अच्छा क्वेश्चन है, आप लोगों से बनना चाहिए। स्थल पर कीटों की विविधता का निर्माण या विविधता का कारण निम्न में से कौन सा लक्षण है? ठीक है, कौन सा लक्षण है आपका? खंडी भवन, द्विपार्श्व समिति, बाह्य कंकाल या फिर नेत्र। तो साथियों ध्यान दीजिएगा, आपका राइट आंसर होगा द्विपार्श्व समिति। क्या राइट आंसर है? द्विपार्श्व समिति। अगर आपका बी आंसर है तो आपका डेफिनेटली करेक्ट आंसर लगाया आप लोगों ने और बहुत ही बढ़िया, यही आंसर सही होगा। हीमोसील पाई जाती है, हीमोसील पाई जाती है। हाइड्रा व आपका ओरेलिया, टीनिया व एस्केरिस, पेरीप्लेनेटा व आपका पाइला और होगा आपका बेलेनोग्लोसस। बताइए। तो साथियों आपका राइट आंसर बनेगा सी वाला, पेरीप्लेनेटा व आपका पाइला। यही आंसर है क्या सभी लोगों का? चलिए सभी लोगों का यही आंसर है, तो बिल्कुल सही, अच्छा आंसर, बेहतरीन सा आंसर, शानदार सा आंसर।
निम्न में से किस समूह में केवल आर्थ्रोपोड्स सम्मिलित है? झींगा मछली, आप झींगा मछली, सिस्टोसोमा व प्लेनेरिया, कॉकरोच और बिच्छू और झींगा मछली, कॉटन नियोपी नियोपीना और बिच्छू और कॉटन झींगा कॉटन झींगा मछली व कॉकरोच। तो देखिएगा साथियों, जो आंसर आपका राइट होगा कॉकरोच, बिच्छू, झींगा मछली। क्या बी आंसर सभी का है क्या? ठीक है, और ये सब के सब इंसेक्ट, ये सारे के सारे आर्थ्रोपोडा से संबंधित है, जैसे कि यहाँ पर आपसे क्वेश्चन से दिया गया है। देखिए आगे देखिए नेक्स्ट क्या है, संघ आर्थ्रोपोडा में कौन सा श्वसन अंग नहीं पाया जाता और चयन क्या हो जाता है आपका, उसका चयन आपको करना है। श्वसनिकाय, क्लोम, जल संवहन तंत्र और पुष्प जो फेफड़े। तो जल संवहन तंत्र का निर्माण मतलब इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है जो नहीं पाया जाता है। तो साथियों क्या सी आंसर सभी ने लगाया क्या? वेरी गुड, बहुत बढ़िया, काफ़ी अच्छा आंसर आप सभी लोग लगा पा रहे हैं। आगे आइएगा, जरा ध्यान दीजिएगा चीज़ों को। निम्न में से कौन से जंतु को जीवित जीवाश्म कहते हैं? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में होपली ऐसे क्वेश्चन आते हैं। तो आपको ध्यान देना है कि आपका लोस्ट, ठीक है, आपका लोकस, लोकस्ट का कोई आर्थिक महत्व नहीं है और इसके अतिरिक्त ये जो है झुंड में आते हैं। तो साथियों आपको ध्यान दीजिएगा, आपका बॉम्बिक्स जो आपका सी आंसर है ना, ये करेक्ट है। अच्छा क्वेश्चन है, अच्छा आप लोगों ने लगाया होगा। निम्न में से कौन सा जीव व्यावसायिक दृष्टि से उपयोगी नहीं है? व्यावसायिक दृष्टि से उपयोगी नहीं है। रेशम कीट, लाख कीट और ध्यान दीजिएगा आपका हाँ, लोक लोकस्ट और आपका मधुमक्खी। क्या आंसर बन जाएगा? तो आपको ध्यान दीजिएगा, आपको ध्यान रखना है कि लोकस्ट में या लोकस्ट का कोई आर्थिक महत्व नहीं होता है, ठीक है ना। किसका? आपका लोस्ट का कोई भी आर्थिक महत्व नहीं होता है। सी आंसर सही है, काफ़ी बच्चों ने लगा पाया है। ध्यान दीजिएगा, संघ आर्थ्रोपोडा के संदर्भ में असत्य कथन को अंकित कीजिए। परिसंचरण तंत्र खुले जो है प्रकार का है। द्विपार्श्व सममिति, गुह्य जंतु, द्वि को द्विकोरकी सिर, वक्ष और उदर उपस्थिति, और देना है आपका मेल्पीगी मेल्पीघीन नलिकाएं व एंटीना जो है उपस्थित।
तो सभी कथन क्या है? सत्य है। सभी कथन क्या है इसमें? सत्य है। और केवल और केवल जो आपका ऑप्शन नंबर सी है ना कि द्विकोरकीय सिर वृक्ष और उधर उपस्थित होता है, ये आपको दिख रहा है, ये रॉन्ग, बाकी सारे राइट हैं। चलिए आगे चलते हैं, देखिए ध्यान दीजिएगा। चलिए तो आज के लिए इतना ही है। आई होप सेशन आपको पसंद आएगा। शेयर करना गाइस, और चीज़ें आपको लाइक ज़रूर करना है ताकि मोटिवेशन बना रहे। और हो सकता है आज जो है 500 लाइक तो आप लोग कर ही देंगे, ठीक है। मिलते हैं नए सेशन में। जय हिंद, धन्यवाद। आपको मिलते हैं जल्द ही।